एक शिश्य अपने गुरु से सप्ताह भर की छुट्टी लेकर अपने गाव जा रहा था। तब गाव पैदल ही जाना पड़ता था। जाते समय रास्ते में उसे एक कुवा दिखाई दिया। शिश्य प्यासा था, इसलिए उसने कुवे से पानी निकाला और अपना गलातर किया। शिश्य को अध्भुत त्रिप्ती मिली क्योंकि कुवे का जल बेहद मीठा और ठंडा था। शिश्य ने सोचा क्योंना यहां का जल गुरुजी के लिए भी ले चलू। उसने अपनी मशक भरी और वापस आश्रम की ओर चल पड़ा। वह आश्रम पहुचा और गुरुजी को सारी बात बताई। गुरुजी ने शिश्य से मशक लेकर जल पिया और संतुष्टी महसूस की। उन्होंने शिश्य से कहा वाकई जल तो गंदाजल के समान है। शिश्य को खुशी हुई। गुरुजी से इस तरह की प्रशंसा सुनकर शिश्य आग्या लेकर अपने गाव चला गया। शिश्य ने जैसे ही घूंट भरा, उसने पानी बाहर कुला कर दिया। शिश्य बोला, गुरुजी इस पानी में तो कड़वापन है और नहीं यह जल शीतल है। आपने बेकार ही उस शिश्य की इतनी प्रशंसा की। गुरुजी बोले बेटा, मिठास और शीतलता इस जल में नहीं है तो क्या हुआ। इसे लाने वाले के मन में तो है। जब उस शिश्य ने जल पिया होगा तो उसके मन में मेरे लिए प्रेम उम्रा। यही बात महत्वपूर्ण है। मुझे भी इस मशक का जल तुम्हारी तरहे ठीक नहीं लगा। पर मैं यह कहकर उसका मन दुखी करना नहीं चाहता था। हो सकता है जब जल मशक में भरा गया। तब वह शीतल हो और मशक के साफ न होने पर यहां तक आते आते यह जल वैसा नहीं रहा। पर इससे लाने वाले के मन का प्रेम तो कम नहीं होता है न। कहाने की सीख दूसरों के मन को दुखी करने वाली बातों को टाला जा सकता है और हर बुराई में अच्छाई खोजी जा सकती है। प思ते हम तॉसरों को आते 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 हैं में में जा हम में एक श्यदू है। झाल झाल